हाय मेरे जिगर के टुकड़ों, आज हम 2019 में आई movie happy death day to you को एक्सप्लेन करने वाले हैं। गाइस इस फिल्म का फर्स्ट पार्ट भी है जिसका वीडियो लिंक मैंने आप लोगों के लिए डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। आप पहले फर्स्ट पार्ट देख लें तभी आपको सेकंड पार्ट समझ में आएगा। I hope you like it. Movie की स्टार्टिंग में हम रायन को देखते हैं जो एक गाड़ी से सोकर उठता है और फिर सीधा अपने रूम में जाता है जहाँ कार्टर और एक लड़की ट्री चुम्मा चाटी कर रहे होते हैं, इसलिए कार्टर रायन को वहाँ से भगा देता है। तभी रायन के पास उसके दोस्त समर का फोन आता है जो उसे जल्दी से जल्दी लैब में आने के लिए बोलता है और जब रायन लैब में पहुंचता है तब उसे पता चलता है कि उसकी बनाई हुई मशीन लैब बंद होने के बावजूद रात 12 बजे अपने आप ही चालू हो गई थी। तभी वहां उनके कॉलेज का डीन आ जाता है जो इन्हें इस मशीन पर काम करने के लिए मना करता है क्योंकि इन्हें इस प्रोजेक्ट पर काम करने के लिए किसी मेहनती आदमी की जरूरत थी, जबकि रायन एक आलसी लड़का था। इतना बोलकर डीन वहां से चला जाता है। वहीं रायन जब सोफे पर बैठा होता है तब उसे कोई उसकी हाल ही में ली गई फोटो भेजता है जिसे देखकर रायन काफी हैरान होता है और बाहर जाकर चेक करने लगता है। इसके बाद रायन जब लैब में पहुंचता है तो उसे वहां उसका फ्रेंड समर मिलता है जिससे अब रायन को लगता है कि वो फोटो समर ने ही भेजी थी, पर समर रायन को इस बात के लिए मना करता है। तभी अचानक एक मास्क वाला आदमी रायन के पीछे आता है और रायन पर चाकू से अटैक कर देता है जिससे रायन मर जाता है। पर अचानक रायन वापस उसी गाड़ी में जागता है जहां रायन मूवी की स्टार्टिंग में था। अब हमें समझ आ जाता है कि रायन किसी टाइम लूप में फंसा हुआ है जहां रायन मारने के बाद जिंदा हो गया था, पर रायन को लगता है कि ये सब एक सपना है। पर गाड़ी से निकलने के बाद सेम चीजें रायन के साथ दोबारा होने लगती हैं तो रायन बहुत डर जाता है और वहां से दौड़कर कार्टर और ट्री के पास जाता है और इन्हें सारी बातें बताता है। और अब ट्री इस बात से काफी हैरान होती है और समझ जाती है कि रायन भी उसी तरह टाइम लूप में फंसा हुआ है। इसके बाद ट्री अपने ऊपर बीती हुई सारी कहानी एक्सप्लेन करती है। गाइस ट्री वही लड़की है जिसे हमने पार्ट वन में देखा था। ट्री रायन को बताती है कि कैसे वो भी एक बार टाइम लूप में फंस गई थी जहां उसके कमरे में ही रहने वाली लड़की उसे बार बार मार दिया करती थी और वो टाइम लूप में तब तक फंसी रही जब तक कि उसने उस लड़की को मार नहीं दिया। वहीं रायन जब ट्री को एक मास्क मैन के बारे में बताता है तो ट्री एक बेसबॉल बैट लेकर उसका सामना करने के लिए रायन के साथ लैब में जाती है, लेकिन वहां पर इन्हें कोई नहीं मिलता। तभी वहां पर फिर से कॉलेज का डीन आ जाता है जो रायन से उसका साइंस प्रोजेक्ट बंद करने के लिए बोलता है। अब साइंस प्रोजेक्ट की बात सुनकर ट्री रायन से उसका प्रोजेक्ट दिखाने के लिए बोलती है और फिर रायन ट्री को अपने साइंस प्रोजेक्ट के बारे में बताता है कि उसने ये प्रोजेक्ट टाइम की रफ्तार को धीमा करने के लिए बनाया था, पर अभी तक ये मशीन काम नहीं कर रही है। और फिर रायन ट्री को बताता है कि पिछली रात 12 बजे ये मशीन अपने आप ही चालू हो गई थी। ये सुनकर ट्री घबरा जाती है क्योंकि ट्री समझ जाती है कि रायन ने कोई टाइम स्लो करने वाली मशीन नहीं बल्कि एक टाइम लूप मशीन बना दी है और इसी मशीन की वजह से वो टाइम लूप में फंस गया है। इसके बाद ट्री रायन को समझाती है कि तुम्हें इस मशीन को बंद करना होगा, नहीं तो तुम भी मेरी तरह बार बार मरते रहोगे जब तक तुम अपने किलर को नहीं मार देते।
अब ये बात सुनकर रायन काफी डर जाता है, क्योंकि रायन को बिल्कुल भी मालूम नहीं होता कि आखिर टाइम लूप को कैसे बंद किया जाता है। आगे कार्टर रायन को बचाने के लिए एक स्टेडियम में ले जाता है और जब मैच खत्म होने के बाद वो सब स्टेडियम से वापस आ रहे होते हैं, तभी रायन भीड़ की वजह से पीछे रह जाता है, जहां उसे वही मास्क वाला आदमी दिखाई देता है जो उसका पीछा करते हुए बेसमेंट तक पहुंच जाता है और रायन पर अटैक कर देता है। लेकिन तभी ट्री उस मास्क मैन पर पीछे से अटैक करके उसे बेहोश कर देती है। इसके बाद ट्री जब उसका मास्क हटाती है तो ट्री उसका चेहरा देखकर हैरान हो जाती है, क्योंकि वो मास्क वाला आदमी कोई और नहीं बल्कि रायन का ही हमशक्ल होता है। और जब रायन को होश आता है तब उसे पता चलता है कि वो रायन ही है जो दूसरे डायमेंशन से आया है। और फिर वो पहले रायन को मारने के लिए बोलता है क्योंकि वो टाइम लूप में कोई छेड़छाड़ करने वाला था। ये सुनकर पहले वाला रायन काफी गुस्से में आ जाता है और उसे वापस भेजने के लिए मशीन स्टार्ट कर देता है। तभी वहाँ पर डीन कुछ गार्ड्स के साथ आ जाता है जो अपने गार्ड से मशीन को बंद करने के लिए बोलता है, लेकिन उससे पहले ही टाइम स्लो हो जाता है, जिससे वहाँ मौजूद लोग हवा में उड़ने लगते हैं। फिर अगले सीन में हम ट्री को देखते हैं जो वापस उसी टाइम लूप में पहुंच गई थी जहां से वो बड़ी मुश्किल से निकली थी। ये देखकर ट्री बिल्कुल पागल हो जाती है और रायन को बुलाकर उस पर बहुत गुस्सा करती है। इसके साथ ही ट्री रायन से अपने साइंस प्रोजेक्ट की मदद से खुद को वापस उसी टाइम फ्रेम में भेजने के लिए कहती है, लेकिन यहाँ रायन और कार्टर को उसकी एक भी बात पल्ले नहीं पड़ रही होती है, क्योंकि उन्होंने वो देखा है जो ट्री ने पार्ट वन में देखा है। इसके बाद ट्री रायन और कार्टर को साथ लेकर अपनी रूममेट लॉरी के पास जाती है और उसके कप केक मांगने लगती है, यानी कि वही जहर वाला केक जिससे लॉरी ने पिछली बार ट्री को मारने की कोशिश की थी। लेकिन यहाँ लॉरी कहती है कि उसके पास कोई कप केक नहीं है। ये बात ट्री को बहुत अजीब लगती है और उसे यहाँ कुछ समझ नहीं आ रहा होता है। फिर आगे जब ट्री रायन से टाइम लूप के बारे में बात करती है तो रायन उसे बताता है कि इस यूनिवर्स में टोटल सिक्स डायमेंशन है जिनमें अलग अलग टाइम चलता है। इसे ट्री समझ जाती है कि वो इस बार किसी दूसरे डायमेंशन में आ गई है। ये जानकर ट्री बहुत घबरा जाती है। यहीं उसे पता चलता है कि इस डायमेंशन में कार्टर डेनियल का बॉयफ्रेंड है। इससे वो काफी हैरान होती है और यहीं हमें पता चलता है कि डेनियल एक प्ले करने वाली है जिसमें वो एक अंधी लड़की का किरदार करेगी। उसी समय ट्री के पास उसके डैड का कॉल आता है तो ट्री रायन से बाद में मिलने के लिए बोलकर अपने डैड से मिलने के लिए एक रेस्टोरेंट में जाती है, जहां उसे उसकी मॉम भी मिलती है जो अभी जिंदा थी, जिनसे मिलकर ट्री काफी खुश होती है। इधर रायन साइंस प्रोजेक्ट को ठीक करने के बाद उसे वापस चालू करने लगता है। तभी वहाँ ट्री आ जाती है जो उसे ऐसा करने से रोक लेती है। ये सुनकर वहाँ मौजूद लोग बहुत ही ज्यादा हैरान हो जाते हैं। आगे रात को ट्री जब अपने फोन में मौजूद फोटो को चेक करती है तो उसे उन फोटो के बारे में बिल्कुल भी याद नहीं होता है, क्योंकि वो फोटो उसने ली ही नहीं थी। तभी ट्री टीवी पर सीरियल किलर जॉन को देखती है जो इस डायमेंशन में भी होता है, इसलिए ट्री उसे रोकने के लिए हॉस्पिटल जाती है और एक कुल्हाड़ी लेकर उसे मारने के लिए जाती है। लेकिन तभी एक पुलिस ऑफिसर ट्री के हाथ में कुल्हाड़ी देकर उसे पकड़ लेता है।
इस दौरान ट्री उस पुलिस वाले को सब कुछ समझाने की कोशिश करती है, पर वो ट्री की कोई बात नहीं सुनता है। तभी अचानक वो मास्क मैन उस पुलिस वाले पर चाकू से अटैक करके उसे बुरी तरह मार देता है। इसके बाद मास्क मैन चाकू लेकर ट्री के पीछे जाता है। यहाँ ट्री को लगता है कि वो मास्क वाला आदमी और कोई नहीं बल्कि लॉरी है, लेकिन तभी लिफ्ट का दरवाजा खुलता है जिससे लॉरी ट्री को बचाने के लिए लिफ्ट के अंदर खींच लेती है। इससे मालूम होता है कि वो मास्क वाला आदमी लॉरी नहीं बल्कि कोई और ही है। आगे दोनों एक रूम में जाते हैं जहां वो मास्क मैन लॉरी को बहुत ही बेरहमी से मार देता है और फिर वो ट्री को मारने की कोशिश करता है, लेकिन ट्री किसी तरह बचकर वहां से भागती हुई छत पर पहुंच जाती है, जहां उस मास्क मैन से बचने के चक्कर में ट्री छत से नीचे गिर जाती है जिससे उसकी मौत हो जाती है। लेकिन फिर से ट्री कार्टर के बेड पर सोकर उठती है और सीधा लैब में रायन के पास जाती है, जहां वो रायन को अपने साइंस प्रोजेक्ट की मदद से उसे वापस अपने डायमेंशन में भेजने के लिए कहती है। इस पर रायन और उसके दोस्त ट्री को बताते हैं कि ये करने के लिए उन्हें बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि अभी उनका प्रोजेक्ट सही से तैयार नहीं हुआ है और इस वजह से डेली एक टाइम लूप बन जाता है, जिससे रायन और उसके दोस्त जो भी काम अपने प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाने के लिए करते हैं वो सारी बातें रोज के रोज भूल जाते हैं, पर ये बात ट्री को ही याद रहती है। इसलिए कार्टर ट्री को सारी चीजें याद करके अगले दिन उन्हें बताने के लिए कहता है, क्योंकि इसी से इनकी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती थी। अब ट्री के पास कोई दूसरा रास्ता नहीं होता, इसलिए वो कार्टर की बात मान लेती है। इसी दौरान रायन का दोस्त समर ट्री से कहता है कि तुम किलर के मारने से पहले ही सुसाइड कर लिया करो। अब ट्री समर की ये बात भी मान लेती है। इसके बाद ट्री रायन और समर के हिसाब से सारी चीजें याद करके सीखने लगती है और जागने पर रायन और उसके दोस्तों को बताती है कि इसी तरह जब एक दिन वो जागती है तो उसे बहुत कमजोरी महसूस होती है, जिससे वो बेहोश हो जाती है। इससे कार्टर ट्री को हॉस्पिटल ले जाता है, जहां ट्री को उसका पुराना आशिक जॉर्ज मिलता है। लेकिन इस डायमेंशन में जॉर्ज ट्री को नहीं जानता था, क्योंकि इस डायमेंशन में वो एक दूसरे से कभी मिले ही नहीं होते हैं। इस बात से ट्री काफी हैरान होती है और तभी ट्री जॉर्ज को बताती है कि लॉरी पर अटैक होने वाला है, तो जॉर्ज उसे बचाने के लिए जाता है। इसके बाद ट्री पुलिस ऑफिसर पर अटैक करके उसकी गन लेकर लॉरी को बचाने के लिए जाती है। तभी वो मास्क मैन ट्री पर अटैक करने वाला होता है, लेकिन ट्री उसे गोली मार देती है और जब ट्री उसका मास्क हटाती है तो वो सीरियल किलर जॉन होता है, जिसे देखकर ट्री काफी हैरान होती है। तभी वहाँ मौजूद एक दूसरा मास्क मैन ट्री पर अटैक कर देता है, तो ट्री वहाँ पर रखे हुए गैस के सिलेंडर पर गोली मार देती है, जिससे ट्री उस मास्क मैन के साथ ही मर जाती है। आगे अगले सीन में ट्री फिर से जागने के बाद रायन और उसके दोस्तों को उनके प्रोजेक्ट के बारे में समझाती है। तभी रायन को समझ आ जाता है कि उसके प्रोजेक्ट में क्या प्रॉब्लम है। इससे रायन उन गलतियों को सुधार करके प्रोजेक्ट को तैयार कर देता है। ये देखकर वहाँ मौजूद लोग खुश हो जाते हैं। इसके बाद रायन ट्री से पूछता है कि उसे इसी डायमेंशन में रहना है या उसे वापस अपने डायमेंशन में जाना है। इस पर ट्री अपनी मॉम की वजह से इसी डायमेंशन में रहने के लिए बोलती है, लेकिन जब रायन साइंस प्रोजेक्ट को स्टार्ट करने की कोशिश करता है तो सिस्टम में वायरस होने की वजह से वो चालू नहीं हो पाता है। तो रायन बताता है कि उसे सारे कोड खुद से ही डालने पड़ेंगे और ये करने के लिए उसे छह से सात घंटे भी लग सकते हैं। अब ये सुनकर ट्री वहाँ से बाहर चली जाती है तो कार्टर ट्री से हॉस्पिटल में फंसे हुए लोगों को बचाने के लिए कहता है, लेकिन ट्री इस काम को करने के लिए साफ मना कर देती है और यहाँ ट्री कार्टर को बताती है कि दूसरे डायमेंशन में हम दोनों लवर्स हैं, पर यहाँ वो सिर्फ अपनी मॉम की वजह से रुकना चाहती है। यहाँ कार्टर ट्री को समझाता है कि तुम यहाँ रहकर किसी दूसरे की लाइफ कैसे जी सकती हो, पर ट्री कार्टर की बात को इग्नोर करके चली जाती है। और फिर ट्री अपने पेरेंट्स के पास जाती है और उनसे शहर से दूर चलने के लिए बोलती है तो उसके डैड उसे लेकर शहर से बाहर ले जाते हैं। वहीं ट्री जब अपने कमरे में उदास बैठी होती है तभी उसकी मॉम उससे उसकी तबीयत के बारे में पूछती हैं तो ट्री उन्हें अपनी सिचुएशन के बारे में नहीं बताती है। तभी ट्री न्यूज पर देखती है कि कार्टर को हॉस्पिटल में किसी मास्क वाले आदमी ने मार दिया है। इससे ट्री बहुत परेशान हो जाती है। वहीं रायन साइंस प्रोजेक्ट को स्टार्ट करने वाला था, इसीलिए वो रायन को रोकने के लिए उसे कॉल करती है, क्योंकि अगर ऐसा हुआ असली में डायमेंशन में कार्टर की मौत हो जाएगी। और जब रायन ट्री का कॉल नहीं उठाता है तो ट्री उसे रोकने के लिए अपनी गाड़ी एक पावर हाउस में ठोक देती है, जिससे ट्री की मौत के साथ पूरे शहर की लाइट भी चली जाती है। आगे ट्री जब दोबारा जागती है तो रायन इस बार अपने प्रोजेक्ट की सारी चीजें ठीक कर लेता है और फिर ट्री लॉरी से मिलती है और उसे बताती है कि जॉर्ज एक अच्छा आदमी नहीं है, क्योंकि इस डायमेंशन में लॉरी का अफेयर जॉर्ज से चल रहा था। इतना बोलकर ट्री लॉरी को गले लगाती है और वहाँ से चली जाती है। इसके बाद ट्री डेनियल से मिलने जाती है, जहाँ वो डेनियल को किसी और लड़के के साथ देखती है, जिससे उसे पता चलता है कि डेनियल कार्टर को धोखा दे रही है। और फिर ट्री अपनी मॉम के पास जाती है और उनके साथ अपना बर्थडे सेलिब्रेट करती है। यहाँ ट्री अपनी मॉम से मिलकर उदास होकर रोने लगती है। आगे रायन जब अपने साइंस प्रोजेक्ट को चालू करने वाला होता है तभी वहाँ उसका डीन आ जाता है, जो उसके प्रोजेक्ट को बंद कर देता है और उस प्रोजेक्ट को ले जाकर एक कमरे में बंद कर देता है। यहाँ इनके पास कोई और रास्ता ना होने की वजह से कार्टर ट्री को फिर से एक बार मरने के लिए कहता है, लेकिन ट्री उन्हें बताती है कि मैं जितनी बार मरकर जिंदा हो रही हूँ उतना ही मैं कमजोर होती जा रही हूँ, इसलिए मुझे बिल्कुल भी आइडिया नहीं है कि वो इस बार जिंदा भी होगी या नहीं। इसलिए ट्री कहती है कि इस बार उन्हें खुद ही सब कुछ ठीक करना होगा। तभी ट्री इन्हें डीन के कमरे से अपना साइंस प्रोजेक्ट चुराने के लिए कहती है, तो इस पर वो सभी लोग पहले तो मना करते हैं, पर ट्री के ज्यादा कहने पर वो सभी मान जाते हैं। इसके बाद ट्री डीन के ऑफिस से कमरे की चाबी निकालने के लिए डेनियल को एक अंधी लड़की बनाकर भेजती है, जहां डेनियल डीन के ऑफिस से बड़ी चालाकी के साथ चाबी उठाकर ट्री को दे देती है और फिर वो सभी लोग बड़ी सफाई के साथ कमरे से प्रोजेक्ट निकालकर चाबी को वापस डीन के ऑफिस में रख देते हैं। वहीं रायन को जब प्रोजेक्ट चालू करने में समय लग रहा होता है तो ट्री लॉरी को बचाने के लिए हॉस्पिटल जाती है, जहां ट्री हॉस्पिटल में एक पुलिस ऑफिसर के सर पर गन तानकर उसे बताती है कि वो सीरियल किलर जॉन आजाद हो गया है, इसलिए ट्री उससे और ज्यादा पुलिस बुलाने के लिए बोलती है। इसके बाद ट्री किलर के कमरे में जाती है, जहां वो किलर लॉरी को मारने ही वाला था, पर तभी सही समय पर ट्री वहां आकर किलर को गोली मार देती है। और जब ट्री लॉरी को वहां से लेकर बाहर निकल रही होती है तभी उनके सामने वो मास्क वाला आदमी आ जाता है, जो कि और कोई नहीं जॉर्ज होता है, जिसे देखकर लॉरी काफी हैरान हो जाती है। दरअसल जॉर्ज लॉरी को मारना चाहता था क्योंकि उसकी वाइफ को उसके और लॉरी के अफेयर के बारे में मालूम हो गया था, इसीलिए जॉर्ज ने लॉरी को मारने के लिए सीरियल किलर जॉन को भी आजाद किया था। इसी बीच जॉर्ज की वाइफ आ जाती है जो लॉरी को शूट करके मार देती है। तभी जॉर्ज भी ट्री पर अटैक कर देता है। इसके बाद जॉर्ज की वाइफ जॉर्ज को गन देकर ट्री को शूट करने के लिए कहती है, तो जॉर्ज अपनी ही वाइफ को गोली मार देता है। और जब जॉर्ज ट्री को मारने वाला होता है तभी वहां से कार्टर आ जाता है, जिससे जॉर्ज कार्टर पर गोलियां चलाने लगता है। तभी ट्री मौका पाकर वहां से भागने की कोशिश करती है, लेकिन जॉर्ज भी उसके पीछे जाता है। आगे ट्री भागते हुए एक मैग्नेटिक रूम में चली जाती है, जहां बहुत बड़ा मैग्नेट लगा हुआ था। और जब जॉर्ज उसे गोली मारने की कोशिश करता है तभी ट्री वहां पर लगे हुए मैग्नेट को ऑन कर देती है, जिससे जॉर्ज एक चेयर के साथ मैग्नेट से चिपक जाता है और फिर ट्री एक स्क्रू ड्राइवर से जॉर्ज का काम तमाम कर देती है। इसके बाद हम देखते हैं कि लॉरी अब भी बच गई है, जिससे कार्टर और ट्री बहुत खुश होते हैं और फिर दोनों आपस में चुम्मा चाटी करने लगते हैं। तभी रायन अपने साइंस प्रोजेक्ट को चालू कर देता है, जिससे पूरा टाइम लूप खत्म हो जाता है। ये देखकर ट्री बहुत खुश होती है और फिर इसी के साथ ये मूवी यहीं एंड हो जाती है। हमारे चैनल को ऐसे ही प्यार देते रहिए। चलो जल्दी से कमेंट करके बताओ आपको मूवी कैसी लगी। लाइक और शेयर करना मत भूलना। होप आपको मूवी की एक्सप्लेनेशन पसंद आई होगी। I love you guys.